हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ, हमारी चैनल हेल्थ इस वेल्थ पर दोस्तों आपने अपसर दीखा होगा के हम अपने फेस्प्रा के अंदर नीमू की मातरा अपसर मिलाते हैं क्योंकि नीमू के अंदर विटिमन सी और ब्लीचिंग एजेंट काफी ज्यादा होगे हैं जो चेहरे से टैनिंग, दाग धबे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करके हमारी तुच्छा को पोशन देते हैं लेकिन कई लोगों को यही नहीं पता होता है कि अगर उन्हें नीमू का इस्तेमाल अपनी ब्यूटी को बढ़ाने के लिए करना है तो वो उसका इस्तेमाल किस तरीके से कर सकते हैं आईए जानते हैं कुछ और जरूरी बातें इसी विशह में दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी तुचा काफी ज्यादा गोरी हो तो रोजाना एक नीमू को कट करके हाफ पाट को आप जैतून के तेल के अंदर डिप करके रखिए पांच मिनट के लिए और उसके बाद उसी टुकडे से अपने चेहरे पर मसाज करिए जैतून का तेल और नीमू का अरज़ जब आपस में मिलते हैं तो आपके चेहरे को काफी ज्यादा ग्लो करते हैं चेहरे से गंदिगी को साफ करते हैं और टैनिक की प्रॉब्लम को भी दूर करते हैं अगर आपके स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है तो आप नीमू को सीधा ही अपने चेहरे पर लगाने की बजाए नीम्भू को पानी के साथ mix करके उसके बार चहरे पर लगाएं ऐसा करने से नीम्भू का acidic तत्व काफी कम हो जाता है और वो आपकी तुछा पर जनन पैदा नहीं करता है टिप नमबर थ्री है lemon exfoliation चहरे को exfoliate करने के लिए एक निम्बू के रस के अंदर एक चमच ब्राउन शुगर और एक अंडे का सफेग भाग मिला कर अच्छे तरीके से अपने चहरे पर scrub करी ये चहरे की सारी dead skin cells को खोल कर आपके बंद पोर्स को खोल देगा और सारी dead skin cells को remove कर देगा टिप no.4 है lemon lotion आप निम्बू का lotion बना कर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ग्लीस रिंग के तीन भाग के अंदर lemon यानि की निम्बू के दो भाग मिला कर 3 to 2 के ratio में मिला लीजी और इसे आप अपनी body को moisturize करने के लिए lotion की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं सो दोस्तों यह है कुछ अच्छे तरीके lemon का इस्तेमाल करने के अपनी beauty को बढ़ाने के लिए सो इसे try जरूर करिए मेरी beauty और health से related videos को देखनी के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजे तब तक मैं आपकी दोस्त नाइरा आपसे इजासत लेती हूँ